नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं Mi Media News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। आज हो सकता है उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार, जहां खबर है कि नए मंत्रिमंडल में राजभर और आरएलडी के विधायक शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा बीजेपी से भी एक और मंत्री बनाया जा सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बिहार दौरे पर विपक्ष की पैनी नजर है, जहां राजद और कांग्रेस के नेताओं ने प्रधानमंत्री से कई सवाल पूछे हैं। वहीं जदयू और भाजपा ने पलटवार भी किया है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने पेपर लीक मामले में सरकार को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार पेपर लीक कराकर नौजवानों के भविष्य से खिलवाड़ कर रही है। बिहार के सुपौल में एनएच सत्तावन पर बड़ा सड़क हादसा हुआ, जहां त्रिवेणीगंज से नई दिल्ली के लिए जा रही एक बस टोल प्लाजा के आगे खड़े ट्रक से टकरा गई। इस घटना में टोल प्लाजा सुपरवाइजर सहित बस के चालक की मौत हो गई, जबकि एक दर्जन से ज्यादा यात्री घायल हो गए हैं। वहीं सभी यात्रियों को पास के हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। दिल्ली सरकार में वित्त मंत्री आतिशी ने शुक्रवार को दिल्ली विधानसभा में दिल्ली का 2023-24 का आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया। उन्होंने बताया कि बीते दो साल में दिल्ली में प्रति व्यक्ति आय 22.77% फीसदी बढ़ी है। पंजाब में बजट सत्र के पहले दिन कांग्रेस पार्टी के विधायकों के हंगामे पर वित्त मंत्री हरपाल सिंह चीमा ने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने राज्यपाल के अभिभाषण में रुकावट पैदा करने की कोशिश कर पवित्र सदन का अपमान किया है। लोकसभा चुनाव को लेकर हरियाणा के डिप्टी सीएम और जेजेपी नेता दुष्यंत चौटाला ने कहा कि वो सभी 10 लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारेंगे और जल्द ही गठबंधन के साथी दलों के साथ बैठक कर निष्कर्ष निकाला जाएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बिहार के एक दिवसीय दौरे पर रहेंगे, जहां वे औरंगाबाद और बेगूसराय से बिहार के लोगों को होली के पहले 21,400 करोड़ रुपए से अधिक की कई विकास परियोजनाओं की सौगात देंगे। साथ ही पीएम गंगा नदी पर छह लेन वाले पुल की आधारशिला भी रखेंगे, जिसे पटना रिंग रोड के एक हिस्से के रूप में विकसित किया जाएगा। यह पुल देश के सबसे लंबे नदी पुल में से एक होगा। आज मध्य प्रदेश से फिर शुरू होगी राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा, जहां मुरैना, ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, शाजापुर, उज्जैन, धार और रतलाम जिले के क्षेत्रों को कवर करने के बाद भारत जोड़ो न्याय यात्रा फिर से राजस्थान में एंट्री करेगी। छत्तीसगढ़ विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरणदास महंत आज कोरबा के प्रवास पर रहेंगे, जहां वे इंदिरा गांधी ऑडिटोरियम में साहू संघ द्वारा आयोजित युवक युवती परिचय सम्मेलन एवं स्मारिका विमोचन कार्यक्रम में शामिल होंगे।
रांची के बिरसा मुंडा कृषि विश्वविद्यालय में आज से चार मार्च तक एग्रोटेक किसान मेले का आयोजन किया जाएगा, जहां मेले में डेढ़ सौ स्टॉल लगाए जाएंगे। हर स्टॉल में किसान अपनी अपनी उपज को दिखा सकते हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने शरद पवार के डिनर पार्टी में जाने से इनकार कर दिया है। बता दें कि वह आज अजित पवार और देवेंद्र फडणवीस के साथ बारामती तो जाएंगे, लेकिन शरद पवार ने जो सीएम को आज डिनर पर बुलाया था वहां नहीं जाएंगे। जम्मू कश्मीर के रामबन में हुआ बड़ा हादसा, जहां तेल से भरा टैंकर खाई में गिर गया। इससे टैंकर में आग लग गई। वहीं हादसे में चालक की मौत हो गई है। महाराष्ट्र में शिवसेना गुट के मंत्री दादा भूसे और विधायक महेंद्र थोरवे के बीच हाथापाई की खबर आई है, जहां इसको लेकर कांग्रेसी विधायक कैलाश गोरंट्याल ने कहा कि जब दादाजी भूसे ने विधायक को कोहनी मारा तब मैं वहां मौजूद था। इस तरह की बात लोकतंत्र पर धब्बा है, मैं इसकी निंदा करता हूं। सीएम का अपने मंत्रियों पर कोई नियंत्रण नहीं है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने गुजरात सरकार के एक रिपोर्ट को लेकर राज्य सरकार की निंदा की और कहा कि यहां के किसान और गरीब लोग दयनीय जिंदगी जीने को मजबूर हो रहे हैं। इस पर सरकार को तत्काल ध्यान देना चाहिए। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा है कि राज्य सरकार योजनाओं, कार्यक्रमों तथा नवाचार को केवल प्रारंभ ही नहीं करेगी, बल्कि समय से उन्हें पूरा भी करेगी। उत्तराखंड में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता सम्मेलन में लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई, जहां प्रदेश अध्यक्ष शंभू प्रसाद पोखरियाल ने कहा कि पार्टी हरिद्वार और उधम सिंह नगर सीट पर लोकसभा चुनाव लड़ने का दावा पेश करेगी। झारखंड के फिल्मकार सतीश मुंडा की फिल्म जादूगोड़ा को इंटरनेशनल यूरेनियम फिल्म फेस्टिवल 2024 में बेस्ट शॉर्ट फिक्शन फिल्म के अवार्ड के लिए चुना गया है। मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कहा है कि आज पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की जीडीपी ग्रोथ अनेक देशों को आश्चर्यचकित कर रही है। दुनिया हमारे तरफ उम्मीद की नजरों से देख रही है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कांग्रेस के बागी विधायकों पर जमकर निशाना साधा और कहा कि इन छह काले नागों ने जनता का विश्वास तोड़ दिया है। वहीं भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा के कुछ साथी सत्ता खोने के बाद बेचैन हो गए हैं। दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने न्यूज को लाइक किया है और कमेंट भी किया है, लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी हैं जिन्होंने न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज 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 वे भी न्यूज को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर भी कर दें। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि आप और आपके जानने वाले देश और दुनिया के तमाम खबरों से रह सकें अपडेट।